आप देख रहे हैं यूट्यूब चानल इंपर्स टुटूरियान मैं हर्यंदर रुपता आपके लिए मापन पार्ट टू जिसमें हम लोग मापन के बहुत पुल प्रस्णों को पढ़ेंगे और समझेंगे इसके तरिक हम लोग कुछ टोपिक है जिसको भी समझेंगे तो आई हम लोग भाग दो देखते हैं और जितने लिए लोग हमारे चैनल पे से जुड़े हैं और अभी तक भाग वन नहीं देखे हैं तो भाग वन देखिएगा तभी भाग टू समझने आएगा तो आई देखते हैं भाग टू यह देखते हैं भाग टू यह देखते हैं भाग ट सकता होती है दिशा की नहीं उन्हें अदिश राशिया कहते हैं अर्थात जिन राशियों को दिर्थ करने के लिए परिमार के उसकता होती है उन्हें अदिश राशिया कहते हैं जैसे चाल, दूरी, समय, दाप, ताप, अबृती और भी राशिया अदिश होती है लेकिन ये जो रासिया है अदीश है इसके अत्रिक्त और भी रासिया होती है जो अदीश है आएए देखते हैं सदीश रासिया सदिस रासिया, व्यक्तर क्वांटिशन, जिन भावतिक रासियों को व्यक्त करने के लिए या परदर्शित करने के लिए परिमार के साथ दिशा के विजवसक्ता होती है, उन्हें सदिस रासिया करते हैं, जैसे विस्थापल, बेग, तवरार, बल, समेग, आवेग, ये सभी स सदिस रासिया है इनको वेट करने के लिए परिमार के साथ साथ दिसा की आवसकता होती है आए देखते हैं जैसे यांपल के रूप में आप ने बात किया द्रेमान का तो द्रेमान सदिस रासिया है क्योंकि कोई भी बॉस्त आप खरने जाएंगे या द्रेमान की बात करेंगे उसमें कोई दिशा के चर्चा नहीं करेंगे केवल उसमें परिमान होगा लेकिन वही बात करते हैं बल की तो बल में दिशा के साथ साथ धर्मान के साथ साथ दिशा भी होगी जैसे कोई दर्वाजा खुलना है तो आपको बोलना पड़ेगा अंदर से की बाहर से यानि उसमें दीशा क्यों सकता होगी इस तरह से सदीष राशिया दो प्रकार के हो गई सदीष राशिया और अदिष राशिया तो आपको अगर पूरी तरह से मापन देखना है तो पार्ट वन देखना पड़ेगा तब हम लोग मापन का पूरा थियोरी क्लियर कर पाएंगे आगे चलेंगे हम लोग पढ़ेंगे आगे मापन से समंधित प्रस्न पढ़ेंगी नहीं सिखेंगे कि कैसे हम लोग डेका मीटर को किलो मीटर में हेक्टो मीटर को मिली मीटर में चेंज करते हैं तो आईए हम लोग सबसे पहले इसके पहले हम लोग सबसे पहले देखेंगे देखिए ये लिखा है पहला उदार एक मीटर को माइकराउन में देख्ट कीजिए चुकि हम लोग जानते हैं कि एक माइकराउन is equal to 10 के पावर माइनस 6 मीटर यह हम लोग कल के वीडियो में पार्ट वन में पढ़े हैं कि एक माइकराउन में कितने मीटर होते हैं यहां पुछाए कि एक मीटर में कितने माइकराउन हम लोग पढ़े हैं एक माइकराउन में 10 के पावर माइनस 6 मीटर तो हम लोग एक मीटर में निकलना चाहें तो एक मीटर यानि ये एक माय Mart own और 1 बाई 10 के पाउर ये 6 हो जाएगा मीटर हो जाएगा, तो मीटर निकालना है तो मीटर को अहीं छोड़ेंगे तो ये इधर आ जायेगा तो ये हो जाएगा 10 के पाउर 6 माय då मीटर, मीटर बोले तो 1 मीटर, यानि हम बोल सकते हैं कि 1 मीटर बराबर 10 के पावर 6 माइकरान, इस तरह से हम लोगा पहला उधाराण सल बहता है, देखते हैं उधाराण 2, एक इंगे स्ट्राम को माइकरान में रख किजिए, बहुत most question है, ये कई बाराया है, very very important, देखते हैं आईए, एक इंगे स्ट्राम को माइकरान में रख किजिए, क्योंकि हम जानते हैं, आपको बताया थे, part 1 में कि एक इंगे स्ट्राम बराबर 10 के पावर माइनस 10 मीटर, अब पुछाए कि माइकरान में, यानि ये मीटर में नहीं पुछाए, चुकि हम तो मीटर में जानते ह इधर हम चर्चा करेंगे 10 के पावर माइनस 10, अचुकि हम जानते हैं, अभी हम पढ़े कि 1 मीटर बराबर 10 के पावर 6 मीटर, अभी हम लोगे पताए उपर, 1 मीटर में 10 के पावर 6 मीटर, यानि इस मीटर को हटा करके, और 10 के पावर 6 मीटर, लिक देंगे, अब हम जानते ह पिए धेकारri समान है तो घाद जुटेगा तो 10 के पावर माईनस 10 plus 6 microm यानी 10 के पावर ये चीन अलग-अलग है तो घटेगा बडा में से छोटा यानी 10 में से 6 4 आप यानी एक एंगेस ट्राम में 10 के पावर माईनस 4 microm होता है यादभी कर लेंगे और इसको निकलाएंगे नेस्ट कोश्चन देखते हैं देखिए प्रस्ट संक्यातीन एक दीन को सेकेंड में रख किजी एक दीन को सेकेंड में कहा है चुकि हम लोग जानते हैं कि एक दिन में, एक दिन बराबर 24 घंटा, चुकि हम जानते हैं कि एक घंटा बराबर 6 मिनट, एक घंटा बराबर 6 मिनट, तो इसलिए 24 गुणे क्या हो जाएगा, चुकि हम लोग का प्रशन में कहा है कि सेकेंड में चेंज किए, एक दिन को सेकेंड में, हम लोग निकाले मिनट में, आगे बढ़ेंगे 24 गुणे, साठ, और मिनट में यहां हम लोग जानते हैं कि एक मिनट बराबर, साठ सकेंड, तो इसलिए हम लोग किया गया, साठ, गुणा करेंगे हम लोग आपस में, तो हो जाएगा 86,400 सेकेंड, यानि हम लोग याद भी कर लेंगे, और निकालना भी जाने गया, कि एक दिन में कितन 8400 सchecир non-shit यह संसरी में ए सब्सक्राइब कमने कि एक दिन बार भी पर चाहते हं एp इक बात करते हैं कि एक मीनट नेक संसरी की माईक्रो सेकेंड में वैक्ट किजिए कि हम लोग बात करते हैं कि एक मेमर बाराबर हम लोग जानते होता है साठ सेकेंड यह हम लोग जानते हैं एक मिनट में साठ सेकेंड यहां बोला है माइक्रो सेकेंड हम लोग कल पढ़े थे डेका हेक्टो किलो देशी सेंटी मेली मेगा गीजा टेरा पेंटा एकसा माइक्रो नैनो पी को फेमतो एक्टो तो वहां से माइक्रो हम लोग कल पढ़े थे कि एक माइक्रो बराबर 10 के पावर माइनस 6 हम लोग कल पढ़े थे एक माइक्रो बराबर 10 के पावर माइनस 6 क्या तो यहां हम बोले थे मिनट बोलेंगे तो आपको मिनट बोलना पढ़ेगा अगर यहां सेकेंड बोल दे तो आपको यहां सेक 10 के पावर माइनस 6, 10 के पावर माइनस 9, 10 के पावर माइनस 12, तो यह पार्ट 1, जो हम लोगों मापन है, पार्ट 1 में आपको बताया गया था, लेकिन यहां से हमको चाहिए second नहीं चाहिए, तो यहां से अगर यह second के जब चला जाएगा, इधर आएगा, तो 10 के पावर 6 हो ज तो यहां पे 60, और यह second को जब हटाएंगे, तो उसके जगा पर लिखेंगे 10 के पावर 6 माइक्रो सेकेंड, यहां पे 10 मोलो है, यहां जाएगा, इधर जुड़ जाएगा, यानि 6.0 into 10 to the power 7 माइक्रो सेकेंड, यानि हम का सकते हैं कि एक मिनट में इतने माइक्रो सेकेंड ह होते हैं, नेक्स चलते हैं वड़ीओ पर, आई, नेक्स कोशन हैम लों का, कोशन नमबर 5, एक सेकेंड को 99 सेकेंड में रख किजिए, एक सेकेंड को नैनो सेकेंड में कल हम लोग पढ़े थे माइक्रो नैनो पी को यानि माइक्रो नैनो माइक्रो दस के पावर माइनस 6 नैनो दस के पावर माइनस 9 तो हम लोग जानते हैं कि एक नैनो माइक्रो के बाद नैनो तो एक नैनो मतलब 10 के पावर माइनस 9 अब यहाँ क्या जो भी यहाँ जिसे मीटर बोलेंगे तो यहाँ मीटर लिखेंगे चुकि लिखा है सेकेंड कितना सेकेंड होता है नेनो सेकेंड यानि हम लोग बोलेंगे सेकेंड सेकेंड हम लोग बोला एक माइक्रो गाम, तो हम लोग जानते कल का एक माइक्रो बराबर दस के पावर माइनस छे, अब यहाँ क्या, कुछ नहीं तो, कुछ नहीं, हमने लिखा यहाँ ग्राम, तो आपने भी कहा ग्राम, लेकिन अभी शुल नहीं हुआ क्योंकि हमने एक माइक्रो ग्राम में इतना ग्राम निकाला क्योंकि प्रश्ण में किलो ग्राम में कहा है कि किलो ग्राम कितना होता है तो हम ये ग्राम को हटाने कोशिस करेंगे और यहां पर किलो ग्राम राएंगे अब क्या ग्राम तो यहां भी ग्राम एक किलो ग्राम दस के पावर तीन ग्राम अब चुकि एक ग्राम में निकालेंगे क्योंकि ग्राम को हटाना है एक ग्राम तो एक ग्राम को निकालना चाहें एक ग्राम को तो जब यह इधर आएगा तो 10 के पावर माइनस 3 किलोग्राम मतलब एक ग्राम में 10 के पावर माइनस 3 किलोग्राम तो यहां से ग्राम हटेगा तो 10 के पावर माइनस 6 इंटू इसके जगा पर हो जाएगा यह यह यानि 10 के पावर माइनस 3 किलोग्राम यानि अगर बेस सेम है तो पावर को एड करेंगे यानि हाथ को जोडेंगे तो 10 के पावर माइनस 6 माइनस 3 माइनस 9 किलो ग्राम यानि हमारा प्रश्ण हुआ एक माइक्रोग्राम में कितना किलोग्राम तो एक माइक्रोग्राम बराबर हो गया दस के पावर माइनस नो किलोग्राम नेक्स प्रश्ण दखते हैं प्राश्न साथ है आपका तुरितिवी से किसी पिंड की दूरी पांच प्रकास वर्स है. तो इस दूरी को मिटर में वेक्ट किजिए. बहुत मोस्ट प्राश्न है. कल हम लोग बढ़े थे कि प्रकास वर्स है क्या? इसका मान कितना होता है कैसे निकालते हैं उसको भी समझाये थे कहते कि याद भी कीजिएगा और निकालना भी सिख लिजिएगा तो बताया थे कि एक प्रकास वर्स जिसको हम लोग लाइट येर्स बोले थे कि एक प्रकास वर्स बराबर होता है 9.461 गुणे 10 के पावर 15 मीटर होता है चुकि ये मीटर उटर नहीं कहा है 5 प्रकास वर्स में दूरी को मीटर मताना है तो हम जानते हैं कि एक प्रकास वर्स कामान इतना होता है तो 2 प्रकास वर्स 2 से गुणा 3 प्रकास वर्स 3 से गुणा चार प्रकास वर्स चार सिगुणा तो बोला है पांच इसलिए तो एक प्रकास वर्स का मानी तना होता है हमको याद करना पड़ेगा और तो पांच इसलिए पांच प्रकास वर्स यानि लाइट येर में क्या होगा 5 इंटू 9.461 इसको हम लोग मल्टिप्लाई करेंगे 5.5 इंटू 10.50 इसको हम लोग मल्टिप्लाई करेंगे 5.5 इंटू 10.50 इसको लिखेंगे जहाद के रूप में तो 4.8 305 इंटू 10.60 मीटर ये हम लोग का हो गया 5 प्रकास वर्स में मीटर क्योंकि पुछा है मीटर में तो मीटर में हो गया अगला प्रस्न देखते हैं हम लोग 8 नंबर देखिए प्रस्न 8 क्या आता है एमके स्प्रणाली में किसी लकड़ी के गुटके का आयतन ज्याक किजिए यदि उस गुटके की लंबाई चवड़ाई और उचाई करमसा 35 सेंटी मीटर 10 सेंटी मीटर और 2 सेंटी मीटर है तो चुके हम जानते हैं कोई भी हो कोई भी आक्रिती है उसका आयतन जो होता है कल हम लोग व्यूत्पन रासियं में आयतन के बारे में पढ़े थे कि आयतन होता क्या है कैसी रासी है मात्र क्या होता है तो हम लोग पढ़े थे कि आयतन बराबर जो होता है वॉलूम जिसको कहते हैं लंबाई, गुरे चवडाई, गुरे उचाई, किसी वियाकरिति का आइटम का सुपर है, क्योंकि हम लोग का लंबाई दिया है 35 cm, 10 cm और 2 cm, लेकिन हमको निकलना है MKS, कल के वीडियो में हम लोग पढ़े हैं, कि MKS का पूरा नाम होता है, मीटर किलो सेकेंड, यानि इस पढ़ाली में लंबाई का मातरक मीटर, चुकि ये लंबाई, चुडाई सब लंबाई है, इंका मातरक मीटर होना चाहिए, जो आयतन है, हम लोग का आएगा cm Q में, लाना है MKS में, इन cm को सबसे पहले मीटर में चेंज करना पड़ेगा, चुकि हम लोग जानते हैं कि 1 मीटर बराबर 100 cm, तो इसलिए 1 cm बराबर एक बटा में 100 मीटर, तो कि ये आजाएगा इधर, और 1 बच जाएगा, यानि cm बच जाएगा, तो जहां जहां cm है, वहां वहां ये दिखने है, तो हो जाएगा 35 गुड़े, 1 बाई 100 मीटर, 10 इंटू, सेंटी मीटर का जबाब पर ये 1 बाई 100 मीटर, और 2, फिर cm का जबाब पर 1 बाई 100 मीटर, अब जो हम लोग का, इसका उनिट आएगा, एम केस में आएगा, यानि ये हम लोग करते हैं, इसको मल्टिप्लाई करते हैं, इसको कैंसल करते हैं, 0 से 0, यहां हो जाएगा, ये 17 इंटू, 1 बाई 10, 1 बाई 100, इंटू, 1 बाई 100, मीटर क्यू, ये 0 से 0 कैंसल, हो जाएगा, 7 इंटू, 1 बाई 10 का पावर 4, यानि 7 इंटू, 10 बाई 100, मीटर क्यू, कोई भी घात है, जब नीचे सुपर जाता है, तो उसके घात का चिंग बदो जाता है, यानि 10 के पावर 4 से 10 के पावर माईनस 4, मीटर क्यू हो गया, इस तरह से हम लोग का, इस लकड़ी का आयतन हम लोग MKS प्रणाली में निकाले है, आगे चलते हैं अगले कोश्चन पर हम लोग, Q9, CGS पधत में जल का घनत तो इतना है, तो SI प्रणाली में इसका अम्मान बताईएं, कल हम बताया कि जो SI प्रणाली है, अंतराष्टिय प्रणाली इसको जो हिंदी में बोलते हैं, इसका पूरा नाम है इंटरनेशनल सिस्टम, यह जो प्रणाली है लगभग, यानि लगभग, लगभग MKS के बराबर होती है, अर्थाथ इस प्रणाली में भी लंबाई को मीटर में, दर्मान को किलोग्राम में, और समय को शेकेंड में रख किया जाता है, तो आईए हम लोग का गणत जो है, डेंसिटी है, वो है 1.0 ग्राम प्रती सेंटीमीटर क्यों, यह हमारा जल का गणत है, इसको याद भी रखे कितना होता है, कभी कमक्रिशाम पूचे, तो 1.0ập कर 1.3 cent hacking होता है, तो 6.0 waters को यह होता है, तो S.I. में क्या होता है, S.I., जो दर्मान है, वो kg में होना चाहिए, आयतन जो होना चाहिए, मीटर में, प्रती सेंटीमीटर में इसको चेंज करते है, तो यह हम लोग जानते हैं, यहाँ पे कि चुकी एक किलो ग्राम बराबर दस के पावर तीन ग्राम अब हमको ग्राम को हटाना है उसके जगाँ पे हमको लाना है केजी को तो यहाँ से एक ग्राम बराबर हो जाएगा दस के पावर माइनस तीन केजी याद रखेंगे एक केजी में दस के पावर तीन ग्रा तो एक ग्राम में कोई पुछ दिया कितना केजी तो 10 के पावर माइनस 3 केजी अब चुकि और भी जानते हैं कि 1 मीटर बराबर 10 के पावर 2 यानि 100 सेंटीमीटर तो 1 सेंटीमीटर बराबर हो जाएगा 10 के पावर माइनस 2 मीटर ऐसा हमने इसलिए किया कि हम लोग को अब सेंटीमीटर नहीं चाहिए अब हम लोग को ग्राम नहीं चाहिए हमको केजी चाहिए और मीटर चाहिए मतलब जहां जहां हमको ग्राम है वहां वहां लिखेंगे 10 के पावर माइनस 3 केजी और जहाँ जहाँ केवल cm है 10 के पावर माइनस 2 मीटर तो आईए देखते हैं एक को छोड़िए पॉइंट का कोई रोल नहीं है यहाँ पर इंटू ग्राम तो ग्राम के जगाँ पर लिखेंगे 10 के पावर यानि 10 to the power माइनस 3 केजी बाई में है यानि बटा में है सेंटीमीटर तो सेंटीमीटर का जगाँ पे 10 के पावर माइनस 2 मीटर है तो मीटर आल रेडी पावर कोटल का है 3 तो इसको हम लोग कल्कुलेट करेंगे 10 to the power माइनस 3 बाई में 10 to the power माइनस 6 उड़ा करेंगे घात का तो 3 दूनी 6 यानि हो जाएगा के जी प्रती एम के पावर 3 यानि मीटर क्यूँ यानि यह उपर जाएगा तो हो जाएगा 10 के पावर माइनस 3 घात का चिन बदलेगा 10 के पावर 6 हो जाएगा के जी प्रती मीटर क्यूँ अधार समान है गुणा की किलिया है धात्व को जोड़ेंगे तो दस के पावर की केजी प्रती मीटर क्यू अर्थाथ 1000 केजी प्रती मीटर क्यू ये इसको याद भी रखेंगे कि जल का घंठ तो में कितना होता है तो 1000 kg प्रति मीटर की होता है SI में भी कह सकते हैं और CGS में कहे कि जल प्रति मेटर की होता है तो 1 ग्राम प्रति सेंटी मीटर की हो, दोने याद रखना है नेक्स चलते हैं अगला प्रसन पे प्रसन संख्या 10 एक प्रकास की किरुण को 3.6 फर्म त्रिजिया वाले नाभी को पार करने में कितना समय लगेगा जबकि प्रकास की चाल दिया है प्रकास की चाल दिया है 3 into 10 to 4 8 meter प्रतिस सेकेड यानि चाल दे दिया किरुजिया दे दिया नाभी को पार करना है तो नाभी को पार करना है तो ध्यान दिजिये यह मान दिजिये कि यह प्रमाण की नाभी के इसको पार करना है तो पार करना है मतलब ब्यास इसके ब्यास को पार करना है तो जो हमारी तिरजिया आर बराबर दिया है 3.6 into 3.6 फर्मी दिया है और हमको निकालना है ब्यास तो ब्यास होता है तिरजिया का दो गुणा 3.6 यानि 7.2 फर्मी और हम बता है कल का फर्मी का होता है तो कल बताये थे कल कर वीडियों में कि एक फर्मी पार्ट वन में मापन के पार्ट वन पढ़े कि एक फर्मी बराबर 10 के पौवर माइनस 15 मीटर तो यहाँ पर्मी को हटा दिया जाए और यहां पे 10 के पौर माइनस 15 मीचर कर दिया जाए ताकि MKS में दिया हुआ चाल है और हमारा यह जो तिर्जया ही ब्यास है यह हो जाए MKS में तो यह हमारा आपका ब्यास है अब इसको पार करना है तो यह दूरी हो गई और यह चाल है कितना समय लगेगा तो समय बराबर दूरी बटा में चाल समय बराबर दूरी बटा में चाल तो दूरी दिया है हम लोग का यहीं दूरी का हो गया यह ब्यास दूरी हो गई को कि इसको पार करेंगे न तो यहीं दूरी हो गई यह हमारी दूरी हो गई यह रखेंगे 7.2 10 to the power minus 15 मीटर बाई में यह आपका चाल है चाल किसमें दिया है एमकेस में 3 into 10 to the power 8 मीटर प्रति सेकेंड प्रति सेकेंड यहीं प्रति सेकेंड उपर सेकेंड उपर गया मीटर से मीटर कैंसिल यहनि हम लोग का जो आयागा इसको डिवाइड करेंगे तो 2.4 into 10 to the power minus 50 आई यह उपर जाएगा तो इसका हो जाएगा 10 to the power minus से थभी बताए आपको कि कोई भी रास है जब हर से अंस में जाती है तो उसके घात का चीन बदलता है यानि minus 8 हो गया इस तरह से हम लोग यह बेस सेम है तो पावर को जोड़ेंगे यानि घातों को जोड़े जोड़े माइनस 15 माइनस 8 यानि 2.4 into 10 to the power minus 23 आएगा सेकेंड में यानि हम लोग का इस सेकेंड इतना सेकेंड टाइम लगेगा पार करने में इसके ब्यास इसको तिरजिया वाले नाभी को जो पार करेगा प्रकास किरण उस किरण को पार करने में इतना समय लगेगा अगला प्रस्ण देखते हैं जारा नंबर आई एक रेल गारी की चाल 80 किलो मीटर प्रती हंटा है इसको मीटर प्रती सेकेंड में याद कीजिए इसको हम लोग दो मेठल से देखेंगे एक तो लर्न कर लेंगे याद कर लेंगे कैसे होगा दूसरा इसको पूरा गहराई से देखें कैसे होता है कैसे लोग गुरा करते हैं आई दिया है चाल चाल हम लोग का दिया है 80 किलो मीटर प्रती घंटा है हमको निकाला है मीटर प्रती सेकेंड में आई देखते है 80 किलो मीटर नहीं रहेगा क्या रहेगा वहां पे तो हम बताया थे कि एक किलो मीटर अगर हो तो वहा में 10 के पाउर 1, हेक्टो में 10 के पाउर 2, कीलो में 10 के पाउर 3, ये हम लोग मापन के पार्ट 1 वीडियों पढ़े हैं, जो लोग भी मापन के पार्ट 1 वीडियों नहीं देखे हैं, उसको देख लिजिए, ताकि आपका कंसेप्ट पूरी तरह से किलियर हो जाए, ताकि आने वाले कंपर्टिशन में कोई भी प्रस्न आप से न छोटे, तो आई ये देखते हैं, 10 के पाउर 3, और यहां घंटा, हम जानते हैं कि एक घंटा बराबर, 36 सेकेंड हता है, तो हम क्या करेंगे, किलो मीटर को हटा देंगे, और वहां लिखेंगे, 10 के पाउर 3 मीटर, क्योंकि किलो मीटर हटेगा, और मीटर आएगा, बटा है, तो बटा है, घंटा को हटाएंगे, और 36, यानि 36 हम लोग का हो गया सेकेंड, करते हैं यह 0 से 0 कैंसल हो गया आठ गुणे 10 के पाउर थी मतलब क्या 1000 बटा में 360 आइए यह आगे मीटर परटी शेकेंड जब इसको हम लोग कैंसल करेंगे तो 0 से 0 कैंसल हो जाएगा यह 4 दूनी 8 4 दोनी 8 4 नम छथी यानि आपका हो जाएगा 200 बटा में 9 मीटर प्रती सेकंड यह हम लोग का आ गया रेलगारी की जो चाल है वो 200 बटा में 9 मीटर प्रती सेकंड में आ गया अगला प्रशन देखते हैं हम लोग इसको दस्मलों में कर सकते हैं या छोड़ सकते हैं प्रशन संख्या 12 देखते हैं शोजियों प्रकास की तरनख द्यभियां। हम कल बोले थे कि प्रकास इंल स्टाlungsप्राइब की यह दूरी का छोटा मातरप होता है जो मईकृच्वा वह मेझाय तरंग दयधर्य का मान गिया है पांच हजा आठ सो तिरांडे एंगेश्टाम अब एंगेश्टाम को हटाना है और यहां पे हमको लाना है मीटर में तो कल बताया थे आपको कि एक एंगेश्टाम में होता है 10 के पावर माइनस 10 मीटर तो एक मीटर तो इंगेश्टाम को जब हटाएंगे तो यह मीटर में आटोमेटिक आ जाएगा यानि 5893 यानि 5893 रहेगा इंगेश्टाम नहीं रहेगा वहां रहेगा 10 तो तो इस तरह से यह हो जाएगा हम लोग का 5893 और यह बाई में जब जाएगा तो यह हो जाएगा 10 के पावर 10 अब यह 10 मॉलो या तो आप किजिए ऐसे करते हैं कि इसको हम लोग यह 10 मॉलो जैसे इधर जाएगा तो पावर एक बढ़ता जाएगा यानि यह तीन बार जाएगा देखते हैं यहाँ 10 मॉलो है तो यह एक बार दो बार तीन बार उसमें तीन बार एड हो जाएगा प्लस 3 मीटर यहाँ आजाएगा 5.893 इंटू 10 दो दिवार माइनस 7 मीटर यह हमारा जो परकास की तरंग दैधर है वो आगया मीटर में अगला प्रस्ण देखते हैं तेरा नमर प्रस्ण है एक मीटर लंबाई में जिवानों की संख्या कितनी होती है यदि एक जिवानों का आकार एक माइक्रान है बहुत और यह प्रस्ण है कि एक जिवान का जो आकार है एक मीटर है तो एक मीटर लंबाई में कितने जिवानों का सद championship होगे थे देखते हैं कैसा होगा चुकive हमकल बताए कि była की एक जीवार जो है उपाच सब्सक्राइ। आढाये दीखते हैं चुकी एक माइकरान बराबर हम लोगा होता हैाइ। दस के पाउर माइनस फिक्स मीकर तो एक मीटर में आगे आपना 10 के पावर 6 माइकरान यानि एक मीटर में कितने 10 के पावर 6 माइकरान आई ये माइकरान है क्या जिवान यानि खुल मिला के 10 के पावर 6 जिवान आपके आएंगे कितने मीटर में एक मीटर में हम माइकरान के जब जिवान क्यों लिखे तुकि कह रहा है कि एक माइकरान क्या है जिवान है एक माइकरान क्या है एक जिवान है यानि माइकरान हटा जिवान आ गया इस तरह से एक मीटर लंबाई में जिवानों की संख्या गई 10 के पावर 6 यानि 10 लाख 10 लाख इसको लिख स है प्रस्ण हम लोग प्रस्ण संख्या चौदा मूल अच्छा ये देखिए यह अतिलहवुतरी प्रसण है जिसको हम लोग धियान से देखेंगे जुसको हम लोग पढ़े हैं मापन के पार्ट वन में हम लोग अच्छी परकार से इतना बढ़िया से पढ़े हैं कि अगर पूरा वीडियो लगभग एग घंटा का वीडियो हमारा है अगर उसको पूरा देख लिया जाए तो उमीद करते हैं कि आप मापन से कोई भी प्रशन कभी भी नहीं छोड़ेंगे तो आएए देखते हैं उसी का कुछ प्रशन है जो पार्ट 2 में है आई मूल राशिया किसे कहते हैं fundamental quantity इसको हम केवल इसे बोलेंगे इसको हम part 1 वीडियो में समझाए भी है और बताए भी है लिखे भी है तो मूल राशिया जो स्वतंत्र होती है किसी अनिरास्पन एगर नहीं करती है उसे मूल राशिया कहते हैं ये कितनी होती है तो कल बोले थे साथ होती है तो अगला देखते हैं प्रस्न संख्या दो एक सकेंड तुल होता है एक सकेंड किसके तुल होता है तो हम कल पर हैं कि एक हैं माध्य सहर दिवस एक माध्य सौर दिवस एक माध्य सौर दिवस वरवा 86,400 सेकेंड ये हम लोग जानते हैं कल के विडियो में लेकिन ये पूछा एक सेकेंड एक सेकेंड किसके वरवर होता है तो यहां से हम बोले हैं कि एक सेकेंड को अगर छोड़ दें तो ये बाकी सब जो गुणा में है भाग में आ जाएगा यानि एक सेकेंड आटोमेटिक हो जाएगा एक बटा में 86,400 माध्य सौर दिवस माध्य सौर दिवस मतलब एक सेकेंड माध्य सौर दिवस का 86,400 भाग होता है यही ये कहना चाहता है कि क्या होता है किसके बराबर होता है तो माधिसोर दिवस का 86400 हिस्सा होता है अगला प्रस्द देखते हैं तिन नम्बर MKS का पुरा नाम तो मीटर किलोगराम सेकेंड अगला प्रस्न देखते हैं MKS प्रस्न संख्या ये चार MKS पधत के मुल मात्रकों का नाम लिखिए MKS नम्बर हो गया दूरी यथवा लंबाई का सुचम मात्रक क्या होता है दूरी यथवा लंबाई का सुचम मात्रक तो हम छोटे बड़े मात्रक बताये थे कि सुचम मात्रक फर्मी भी होता है एक फर्मी बरागर हम लोग पढ़े 10 के पावर माइनस 15 मेटर ये सुचम मात्रक होते हैं माइक्रॉन भी होता है 1 माइक्रॉन बराबर 10 के पावर माइनस 6 मेटर एंगेश टाम भी होता है एक एंगेश टाम बराबर 10 के पावर माइनस 10 मेटर ये सभी दूरी और लंबाई के सुक्ष मात्रक है लंबाई का अगला प्रस्ण देखते हैं लंबाई का प्रयोग में आने वाले सबसे छोटा सबसे बड़ा मात्रक्त क्या होता है तो सबसे छोटा जो मात्रक्त होता है फर्मी एक फर्मी बराबर यह सबसे छोटा होता है दस के पाउर माइनस पंदरा मीटर यह छोटा में और बड़ा में पार्सेख होता है पार्सेख जो प्रकास वर्स का 3.26 गुना होता ह प्रकास वर्ष का यह 3.6 होता है यह लंबाई का सबसे बड़ा यह लंबाई का सबसे छोटा अगला प्रसंद देखते हैं साथ नंबर एक मीटर क्रिप्टान 86 परमाल द्वारा उत्सर्जित नरंगी रंग के प्रकास की तरंग्द कितनी होती है तो जो प्रकास की तरंग्द धरी होती है वो होती है सोलह पचास चीहत्तर तीन दस्मलों साथ तीन कितना गुणा होती है यह क्रिप्टान एक मीटर में एक मीटर में एक मीटर में क्रिप्टान 86 परमाल द्वारा उत्सर्जित नरंगी लाल प्रकास की तरंग्द आती है तो सोलह पचास चीहत्तर तीन दस्मलों साथ तीन इतना हमारा एक मीटर में हमारी नरंगी लाल की परकास की तरंग्द आती है अगला प्रसन देखते हैं मानक सेकेंड मादे स्वार दिवस का कौन सा हित्सा होता है अभी जो हम लोग परशन पढ़े यहीं परशन पढ़े थे कि एक सेकेंड क्या होता है उसीमन बताया गया था कि एक सेकेंड जो होता है मादे स्वार दिवस का च्छी हसी हजार चार सवा ये भाग होता है अगला प्रस्न देखते हैं जल का त्रिक बिन्द जल का जो त्रिक बिन्द होता है वह हम लोग जानते हैं 270.16 degree Celsius यह जल का त्रिक बिन्द मतलब इसका मतलब होता है कि इस temperature पर जो हमारे जल होता है वो तीनों आवास्थान पायाता है मतलग ठोस में द्राव में और गैस में यह हमारा त्रिक्विल होता है अगला प्रस्ण देखते हैं एक एंगे स्टाम को मीटर में वेक्ट किजिए एक एंगे स्टाम को मीटर में यह प्रश्न हम अभी पढ़ है कि एक एंगे स्टाम को मीटर में तो एक एंगे स्टाम बराबर 10 के पावर माइनस 10 मीटर होता है यह हम लोग को याद है तो इस तरह से हम लोग मापन इसके पाट 2 में जितने भी प्रसंद थे उसको हम लोग ने देखा समझा और अध्यन किया असा करता हूं कि आज का ये मैं वीडियो आपको पसंद आया होगा यदि हमारी वीडियो आपको पसंद आया है इसे लाइक करें सेर करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों को सेर करें ताकि मेरा ये मुहीम आप तक पहुँचे और अच्छी से अच्छी सिक्षा आपको दे सके साथ में यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बिल आइकन दबाएं जिससे कि हमारा कोई भी नोटिफिकेशन आपको समय तू समय पहुंचती रहे